एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी हैं, एक तरफ नरेंद्र मोदी हैं जो असली में इलेक्शन जीते हैं, और ये लाइव विजुअल जैसे मैं मॉस्को से आ रहा है।
जी,
नरेंद्र मोदी अपने तीसरे टर्म पे निकल गए। दूसरी तरफ विपक्ष है, विपक्ष अभी भी साइकोलॉजिकली जीता है। विपक्ष अभी भी यह कह रहा है कि मैं साइकोलॉजिकली इलेक्शन जीता हूं। निन्यानवे पे राहुल गांधी एलओपी बने, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, लेकिन उनको अंकल सैम ने, वो सैम पिट्रोडा जिनको वो वापस ले आए, जिन्होंने वो टिप्पणी की थी, या तो उन्होंने या जिसने मर्जी, या प्रियंका वाड्रा ने, किसने समझाया मुझे नहीं पता। अब तो आचार्य प्रमोद कृष्णम को भी हटा दिया, पहले हम पूछ लेते थे आचार्य जी बता दीजिए किसने बताया। उनको यह समझा दिया, बैक ऑन द विजुअल्स वाला I am speaking, उनको यह समझा दिया है कि भाई तुम एलओपी नहीं, तुम पीएम हो, और असली पीएम देश Bharat के पीएम अपना काम कर रहा है। ये तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद ये जो रूस की विजिट है उसको लोग हल्के में ले रहे हैं, या देश में जो हो रहा है मैं उस पर बहस कर रहा हूं, क्योंकि विपक्ष को समझ नहीं आ रहा, चाहे वो टीएमसी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, या तौकीर रजा जैसे लोग हो, कि मोदी इज एट इट. आप बीजेपी की पॉलिसीज की आपको जितनी जितनी आलोचना करनी है करिए, उस पर डिबेट है ना। प्रेम शुक्ला से पूछिए आप कि प्रेम जी आपने कहा था कि आप ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, पानी लाएंगे, बिजली लाएंगे, घर बनेगा, सड़क बनेगी, आपने कहा था राशन सस्ता देंगे, आपने कहा था मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये सारे पॉइंट पे पूछिए आप। अगर बीजेपी वादा खिलाफी कर रही है तो सवाल कीजिए, लेकिन ये कह देना, ये कह देना कि एक तरफ जो इस्लाम में पैदा नहीं हुआ, बैक ऑन द डिबेट, वो बदकिस्मत है, और Muslim युवाओं के साथ साजिश हो रही है, युवाओं को नशे का आदी बनाया जा रहा है, और साजिश के पीछे, और एक लाइन और है, Muslim लड़कियां हिंदुओं के साथ जा रही हैं, साजिश के पीछे आरएसएस का बड़ा हाथ है, हिंदू लड़कों को फंडिंग की जा रही है। इसका प्रूफ है क्या किसी के पास? रिजवी साहब, सरवर साहब आ रहा हूं, रिजवी साहब, प्रूफ है तो देना चाहिए तौकीर रजा साहब को।
देखिए ऐसा है नहीं नहीं, मुझे लग रहा है कि ये जो लव जिहाद हो या इस तरह के बयानात जो अभी तौकीर रजा साहब के आए, ये ये ठीक नहीं है, ये अच्छे नहीं हैं।
ये क्यों दिए जाते
और आपने बहुत सही बात कही है कि डेवलपमेंट पे सवाल होना चाहिए।
हैं? पूछिए ना,
अभी आप देखिए, हमने दो दिन पहले बड़े अच्छे प्रोग्राम आपने चलाया हाथरस पे, और वो मैं नहीं नहीं मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि इसके लिए जो All India Muslim Personal Law Board है, जमीयत उलमाए हिंद है और मजलिस मुशावरत है और बड़ी तंजीमें हैं मुल्क में, ये उनका काम है।
मैं समझ रहा हूं, उस पर आपको सबसे सवाल पूछना चाहिए।
ये बिल्कुल सही बात है कि Muslim नौजवान नशे का आदी हो रहा है, जो Muslim इलाके हैं चाहे शहर में हो, गांव तक ये वबा पहुंची है, लेकिन इसके लिए आप दूसरों पे जिम्मेदारी डाल दें, मैं समझता हूं ये कम से कम ठीक नहीं है, ये सही नहीं है। हमें अपने गरेबान में झांक के देखना पड़ेगा, हमें अपने माशरे को जो है ठीक करना पड़ेगा। और तौकीर रजा साहब, अगर आप ये कह रहे हैं तो आप इस पे काम कीजिए ना, आप छोड़ दीजिए सियासत, आप नहीं नहीं प्रूफ भी प्रूफ आप मांगिए, नहीं नहीं वो, वो, वो आपका काम है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं
नहीं नहीं जब नहीं नहीं प्रूफ मैं इसलिए मांग रहा हूं क्योंकि जब बात नहीं नहीं क्यों नहीं नहीं मेरा काम नहीं, मैं कह रहा हूं जब पुलिस कहती थी कि लव जिहाद हो रहा है, आपने कहा नहीं हो रहा है, सरकार करा रही है पुलिस की, और यहां आप कह रहे हैं कि आरएसएस, और यहां मैं कह रहा हूं कि आरएसएस।
नहीं वो भी गलत है, देखिए वो भी गलत है, ये भी गलत है, नहीं वो भी गलत है, ये भी गलत है।
देखिए भाई, झूठ बोल के तो कहीं भी कुछ भी होगा गलत है, झूठ बोल के तो कहीं भी होगा कुछ भी होगा गलत है
मैं आप बताऊं ऐश्वर्या जी, मैं आप बताऊं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के पहले उर्दू के पहले सदर शोभा, ठीक है, प्रोफेसर जामिन अली, उनकी बेटी नासरा, नासरा शर्मा जो बाद में बनी बहुत बड़ी नॉवेल निगार हैं, ये कब की शादी की हुई है आप देखिए, तो ये, ये बहुत सारे ऐसे, इसलिए लेकिन लेकिन नहीं नहीं लेकिन लव जिहाद कहना और लव जिहाद के मुकाबले में ये इल्जाम, ये बिल्कुल गलत है और ये मुल्क को मुल्क को दूसरे तरफ ले जाने के लिए वो गलत।
जी। है ना, बहुत ऑप्शंस है ऐसे। अरे बीजेपी के खुद के नेता शाहनवाज हुसैन नहीं है क्या? नहीं है क्या? नहीं नहीं, पर यह कहना कि आरएसएस, कासमी साहब नहीं नहीं, मैं अरे मैं कह रहा हूं भाई अगर रियलिटी है तो बोलो, लेकिन कासमी साहब Muslim युवाओं के साथ साजिश हो रही है, युवाओं को नशे का आदी बनाया जा रहा है, नशा बेचने खरीदने के कारोबार में शामिल किया जा रहा है, Muslim युवा रात भर नशे में बिजी रहते हैं, रात भर नशा करते हैं, दिन भर सोते हैं। आपको इसका वो मिला क्या, हल्का सा भी टो मिली क्या जिसे कहते हैं हमारी भाषा?
देखिए, सबसे ज़्यादा आपत्तिजनक जो बयान है वो मदनी के चेले और ममता जी के राइट हैंड फरहाद साहब ने, जो मेयर हैं और वहाँ की तमाम Muslim तंजीमों के अध्यक्ष बने हुए हैं और उनके संरक्षण में वहाँ पर सारा गेम होता है, उन्होंने दिया है।
Firhad Hakim जी,
ये बयान क्यों दिया है? पिछले तीन महीने से देश के मुसलमानों को और देश के उन लोगों को जो इनके ख्वाबों ख्याल में रहते हैं, बहका रहे थे कि हम आ रहे हैं और पूरे बहुमत से आ रहे हैं, भाजपा डेढ़ सौ सीटों में सिमट रही है और हमारा हमारा जो है परचम लहराएगा और राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे और जो भी दस सालों के अंदर चीज़ें हुई हैं उन सबको ख़त्म कर देंगे और यहाँ पर हम एक ऐसा राज लाएंगे।
ये क्या खत्म करना चाह रहे हैं वो मैं समझ नहीं पा रहा हूं,
वो तीन सौ तीन सौ सत्तर को दोबारा लाना चाहते थे, वो चाहते थे कश्मीर के अंदर आतंकवाद दोबारा आ जाए, वो चाहते थे नॉर्थ ईस्ट के अंदर, क्योंकि इनकी दुकानें, इनकी जो ज़िंदगियां हैं, चाहे वो फरहाद साहब हों या तौकीर रजा साहब हों, जो नशा वहाँ बिक रहा है कलकत्ते के अंदर, फरहाद साहब बिकवा रहे हैं, तौकीर रजा साहब की चेले चपाटे बरेली से लेकर बदायूं, अलीगढ़, आगरा, मैनपुरी तक सारे इनका गुंडा एलिमेंट ये काम करता है और टीवी में बैठकर ये बातें करते हैं कि जो है सरकार बिकवाती है और आरएसएस के पीछे है।
पर क्यों?
अपनी हर गलती को, अपनी हर कमजोरी को, अपनी हर नाकामी को ये आरएसएस और बीजेपी की नाकामी बताते हैं।
सरवर साहब, सरवर साहब ये ठीक है क्या? सरवर साहब, जो इस्लाम में पैदा नहीं हुए वो बद बदकिस्मत है। समाजवादी पार्टी नेता तारिक अहमद लारी भी जुड़ रहे हैं, ए I am I am के दानिश कुरैशी भी जुड़ रहे हैं, लेकिन मैं पूछ रहा हूं सरवर साहब, टेल मी, आप बताइए, जो इस्लाम में पैदा नहीं हुआ वो बदकिस्मत है कैसे?
और जो काली माँ का पूजा करता हुआ दिखे वो वही वही Firhad Hakim, यस यस, आरती उतार रहा।
Firhad Hakim तो क्यों
मैं अभी ला रहा हूं आपको, इसके साथ बाईस तस्वीर अभी हमारे पास आ चुके हैं Firhad Hakim के, काली माँ की पूजा करता हुआ, आरती उतारता हुआ।
Firhad Hakim की? मैं कह रहा हूं 222 भी हो सकती है, मैं कह रहा हूं 222 भी हो सकती है। भाई कैबिनेट मिनिस्टर है।
नहीं, पहले मैं मुसलमानों को, देखिए आपका चैनल जो एक प्लेटफॉर्म है जहां से मैसेज आए, मुझे मुसलमानों को ये मैसेज देना है कि पहचान लो इस चेहरे को, ये वही Firhad Hakim है।
नहीं नहीं, आप बोलिए ना लाइव, आप बोलिए शांति से, प्रेम से बोलिए। प्रेम शुक्ला जी, सरवर साहब को रखिए, बड़ा ना हो।
अभी कासमी साहब कह रहे थे ये किंग है, कोलकाता का ये किंग है, दाऊद इब्राहिम के लेवल का आदमी है। सुन लो, मैं माइक पर बोल रहा हूं, कलकत्ता का गली गली घूम कर आया हूं, अभी पार्क सर्कस में मैं खुद मीटिंग करके आया हूं। इसके अंडर में ही सारे दो नंबर के कारोबार होते हैं जिसका ये सरगना है। और हमारे मौलाना जितने उलमा हैं इनको पानी में, समंदर में डूब जाना चाहिए। ये उलमा की मौजूदगी में तकरीर हो रही है जो आप दिखा रहे हैं अभी Firhad Hakim की। उलमा की जमात है, पता नहीं कौन कौन सी जमात है, उन्होंने चीफ गेस्ट बुला लिया इस Firhad Hakim को।
नहीं, इस Firhad Hakim को, ये कलकत्ता के पहले Muslim मेयर हैं, ममता सरकार में मंत्री हैं, टीएमसी के प्रमुख अल्पसंख्यक नेता हैं।
ये सवाल उलमा के, अरे जहन्नम में जाए मेयर, उलमा से बड़ी हैसियत किसी की है क्या?
और
मैं कहता हूं धर्म गुरु तो धर्म गुरु होता, जहां शासक वर्ग झुकते हैं। ये कौन से मौलाना है?
दानिश जी, लारी जी सुन रहे हैं, ऊपर होना चाहिए टैग।
सर दो मिनट, हम मैं कह रहा हूं ये कौन से मौलाना है, ये कौन सा गिरोह है, कौन सी जमात थी?
क्या कर रहे थे?
ये बदतमीजों की जमात, जलीलों की जमात, जिसने अपना चीफ गेस्ट Firhad Hakim को बुला लिया।
शब्द शब्द ध्यान से।
ये Firhad Hakim को बुलाकर अपनी तनख्वाह बढ़वाना चाह रहे थे। ये ममता के रहमो करम पर जीने वाले मौलाना जो इस्लाम के दुश्मन, मुसलमानों के दुश्मन, मुल्क के दुश्मन है। सुनिए, मैं कह रहा हूं, तौकीर रजा साहब आज लंबी लंबी फेंक रहे हैं। तीन महीने तक मेरी मीटिंग इनसे हुई है, तीन चार बार मिला हूं इनसे। मैंने कहा हजरत अगर आप पॉजिटिव काम शुरू करो तो आपके पीछे लाखों मुसलमान आ जाएगा। ये तो राज्यसभा में कांग्रेस के चक्कर में थे। मैं कह रहा हूं, अब माइक पर कह रहा हूं, तौकीर रजा साहब सुन रहे होंगे, नंबर है और मीटिंग की तस्वीर भी है। मैं कोई फर्जी काम नहीं करता हूं। अभी मैं आ रहा था आपके चैनल पर, आपके स्टाफ ने पूछा कि आप तो पक्ष में होंगे। मैंने कहा नहीं, गुलाम सरवर मेरा नाम है, मैं किसी के पक्ष में कभी रहा ही नहीं, निष्पक्ष हूं। पक्ष में होता तो किसी पार्टी में चला जाता, मैं निष्पक्ष हूं और मैं बोलूंगा। तौकीर रजा साहब जो ये बयान देकर आप सस्ती लोकप्रियता हासिल कर रहे हैं, खुदा के वास्ते इससे बेहतर काम कर लीजिए। Muslim नौजवान नशे के आदी हो रहे हैं तो इसका दोषी सरकार, Muslim नौजवान बेरोजगार हो रहा है तो दोषी सरकार और RSS, Muslim नौजवान भटक रहा है तो RSS और दोषी। तो आप फिर क्या कर रहे हैं? जब सब RSS ही कर रहा तो Muslim नौजवान जो आईएएस बना वो आपने बनाया क्या? Muslim नौजवान जो आईपीएस कंप्लीट किया वो आपने क्या किया? कितने Muslim गरीब बच्चों को आपने आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस बनाया या डॉक्टर या इंजीनियर बनाया? सूची दीजिए। भारत के मुसलमानों जरा होश में आ लो, कहां ज्यादा भक्ति मत करो, भक्ति में देख लो क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर। ये जो अंधभक्ति है, मौलानाओं के पीछे मुसाफा करने का लाइन लग रहा है, आलिमों के किरदार को जांचना पड़ेगा, परखना पड़ेगा और ये जो अंधी भीड़ है इसे रोकना पड़ेगा सर। ये बिल्कुल गलत ट्रैक पर लोग जा रहे हैं। मुल्क के अंदर हमेशा हम दूसरों पर इल्जाम लगा रहे हैं, भाजपा पर कि ये पोलराइज कर रहे हैं। आपके सारे बयान ध्रुवीकरण के हैं, एक भी बयान ऐसा नहीं है जिससे मुल्क का माहौल बेहतर हो, जिससे जो है सेकुलरिज्म की जड़ें मजबूत हो, लोकतंत्र की जड़ें मजबूत हो, हिन्दू मुस्लिम के बीच इत्तेहाद पैदा हो, प्यार पैदा हो, प्रेम पैदा हो, ऐसा कोई बयान ही नहीं है।
आओ।
सारे बयान ध्रुवीकरण के, दुश्मनी के।
और प्रोवोक करने के, सारा इल्जाम दूसरों के सर पर रखकर अपना कांधा हल्का कर रहे हैं, जबकि सारी जिम्मेदारी आप पर है। आप अपने आप को वारिस अंबिया कहते हैं, आप कहते हैं हम ही मुबल्लिग हैं तो मुफस्सिर हैं और नकीब मिल्लत, शरीफ मिल्लत, उनमें जाने कितने अलकाब जो है वो ले रखे हैं इन्होंने, मुजाहिद मिल्लत, मुफक्किर मिल्लत, ये सब कुछ यही है। उसके बावजूद Muslim नौजवान अगर इतने दिनों बाद भी व्यापार कर रहा है नशे का और रात भर पी के सो रहा है और तौकीर रजा साहब को खबर भी दे रहा है, तभी तो वो डेटा देंगे ना भाई कितने बच्चे पी रहे हैं। दिल्ली के अंदर भी जो भी हल्का है, सलम इलाके में जाएंगे, हकीकत है कि Muslim नौजवान नशे के लत में है, और भी नौजवान हैं, प्रतिशत ज़्यादा कम हो, लेकिन जिम्मेदार सरकार कैसे होगी ये तो समझाइए आप। आ, सरकार अगर जिम्मे पुलिस के संरक्षण में हो तो पुलिस के संरक्षण में सारे कारोबार हो रहे हैं, ये कोई ढकी छुपी चीज है। इसमें आप RSS को इल्जाम लगा रहे हैं। आप प्रशासन से कहिए कि अमुक जगह पर यह शिकायत मिली है, आप कार्रवाई कीजिए, और यदि कार्रवाई नहीं हो तो उस जो एप्लीकेशन आपने दिया, जैसे हम मेमोरेंडम देते हैं सरकार को, मॉब लिंचिंग हो रही है, हमने मेमोरेंडम दिया, जो बुलडोजर चल रहा है हमने मेमोरेंडम दिया, हमारे पास वो सारी चीजें मैं फाइल में लेकर आया हूं। प्रधानमंत्री कार्यालय से चिट्ठी आई हमारे पास, अल्पसंख्यक आयोग के कार्यालय से चिट्ठी आई हमारे पास, जवाब आया, हमें बुलावा आया। सवाल ये पैदा होता है कि जो लीगल प्रोसेस है या सोशल प्रोसेस है या पॉलिटिकल प्रोसेस है, आपको उसी में रहना होगा। ना तो ये लीगल प्रोसेस में है, ना पॉलिटिकल प्रोसेस में है, ना सोशल प्रोसेस, सिर्फ एलिगेशन, बस बस ये अपना अपनी जिम्मेदारी डाल दो।
दानिश जी, ये तो एलिगेशन के प्रोसेस में है, ये तो एलिगेशन के प्रोसेस में। दानिश जी, दानिश जी, दानिश।